जहीं दोस्तों मेरा नाम है पुशकर और आप देख रहे हैं Techs Crew आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किस तरीके से आप अपने Windows 10 पे चल रहे है Laptop को अपने Android TV पे मिरर कर सकते हैं यहाँ पर हम Me TV का यूज कर रहे हैं आप OnePlus TV में देख सकते हैं Sony का भी Android TV आता है उसमें देख सकते हैं Realme का Android TV आता है उसमें देख सकते हैं बागी Me TV में कहाना है कि Miracast नाम से एक software आपको pre-installed मिलता है जिसके मदद से काफी easy हो जाता है Laptop screen को अपने Android TV पे mirror करना यहाँ पर हम आपको दो तरीका बताएंगे एक wired होगा दूसरा wireless होगा wired तरीके में आपका 300-400 रुपाय खर्च होगा because आपको एक HDMI केबल जो हो purchase करना पड़ेगा और एक अच्छे HDMI केबल का link हम video description में देदी है वहाँ से आप उसको purchase कर सकते हैं इसके अलावा जो wireless तरीका है उसमें आपको किसी भी internet connection का requirement नहीं होगा simply हम Bluetooth के थुरू आपको दिखाएंगे कि किस तरीके से आप wireless तरीके से अपने Windows 10 laptop को अपने Android TV या Mi TV पे mirror कर सकते हैं start करने इस वीडियो को सबसे पहला जो तरीका है वो है wired तरीका जिसमें हम HDMI cable के थुरू आपको दिखाएंगे किस तरीके से आप अपने laptop screen को mirror कर सकते हैं अभी के समय में almost हर एक Android TV में आपको HDMI port मिल जाता है यहाँ पे मेरे Mi TV में 3 HDMI port है पहले HDMI port पे MSTAR जो दिख रहा है यह Tata Sky का setup box है HDMI 2 और HDMI 3 जो है इस पे कुछ भी connected नहीं है तो इसमें से एक HDMI port के थुरू हम HDMI cable को connect किये हैं जो कि यहाँ पे हम लगा के रखे हैं और back side में HDMI port रहता है तो वो चीज़ आप connect कर लीजेगा जो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यह मेरे laptop का HDMI port है और इसमें जो है न हम एक TV से HDMI cable जो है connect किये हैं जो कि यहाँ पे यह रहा अब इस cable को जो है हम अपने laptop के HDMI port में insert कर देंगे insert करने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे M star जो पहले number पे आ रहा था वो दूसरे number पे आ रहा है कि आपको अपने TV के remote को ले लेना है और यहाँ से आपको HDMI 2 पे ले आना है और उसके बाद जो OK बटन है उसको press कर देना है अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे laptop का screen जो है वो मेरे TV पे mirror हो गया है और यहाँ पे जो quality है वो बहुत ही अच्छा है यह चीज हम आपको इसलिए दिखा रहे हैं क्योंकि अभी थोड़े दर में wireless तरीके से भी connect करेंगे और उसके बाद आप clearly notice कर पाएंगे कि wired और wireless में क्या difference आपको देखने के लिए मिलता है इसके लाब अगर हम latency का बात करते हैं तो एकदम भी latency आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा real time में जो भी आप अपने laptop पे scroll करेंगे, use करेंगे वो चीज आपको आपके TV screen पे भी देखने के लिए मिल जाएगा यहाँ पे अगर हम अपने laptop पे कोई video जो है वो play करते हैं तो आप देख सकते हैं कि यह मेरे laptop screen पे play हो रहा है और यह मेरे TV पे play हो रहा है जो sound है वो TV के थुरू आ रहा है, laptop के थुरू नहीं आ रहा है और बिलकुल real time में यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है नेक्सट यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट करने के बाद बहुत सारा option भी देखने के लिए मिलता है यहाँ पे हम आपको अपने laptop screen पे दिखा रहे हैं यहाँ पे आपको कौर्णर में notification center का एक icon देखने के लिए मिलता है I hope कि आपको दिख रहा है और आपको आपके laptop पे भी आइकन देखने के लिए मिल जाएगा इसके उपर आप जब tap करते हैं तो आपका notification center as well as control center open हो जाता है यहाँ पर आपको project का एक option या switch देखने के लिए मिलेगा इसके उपर आपको tap करना है यहाँ पर आप 3-4 तरीका आपको मिल जाता है project करने का जिसमें पहला तरीका है duplicate मतलब कि जो laptop screen है वो same to same आपको आपके tv पे दिखाई देगा दूसरा है extend गा तो अगर यहाँ पर आप extend पर tap करते हैं तो आपका जो tv screen है न वो extended mode में open होता है इसका मतलब कि laptop screen के अलावा आपके पास tv का screen एक option के तौर पे आपको मिल जाएगा अब यह हम आपको properly यहाँ पर दिखाने का कोशिश करते हैं यहाँ पर देख सकते हैं कि हम अपने laptop screen पर एक video जो है वो play कर रहे हैं बट यह फिलहाल मेरे tv पर play नहीं हो रहा है बट यहाँ पर मेरे पास option यह है कि जैसे इसको अगर हम minimize करते हैं और इसको अगर हम drag करें तो इस side से आप देख सकते हैं कि यह अभी आधा मेरे laptop पर play हो रहा है आधा मेरे tv पर play हो रहा है तो आप इसको completely अपने tv पर switch कर सकते हैं अब यहांपे आप देख सकते हैं कि मेरे TV पर विडियो प्ले हो रहा है और हम अपने laptop में कुछ भी और यूज कर सकते हैं like अगर हम को अपने laptop में browsing करना है तो यहां पेm browser open कर सकते हैं यहां पेm pressing कर सकते हैं और TV में जो है video play होता रहेगा तो इस ऩरिखेसे आप आपको एक extended display जो है वो मिल जाता है project mode में जाके वापस से हम अपने laptop screen में आ रहे हैं और यहां पर हम control center या जो भी notification center वो open करते हैं यहां पर फिर से project पर tap करते हैं और यहां पर आपको next option मिल जाता है extend के नीचे second screen only अगर आप करते हैं आपको laptop का screen जो है वो completely blank हो जाएगा और यहां पर आपका जो TV का screen है वो आपका primary screen हो जाएगा मतलब आप अपने laptop को जो है वो side में रख सकते हैं और आपने TV पर completely screen mirroring जो है अब हम आपको दिखाते हैं कि आप बिना internet के किस तरीके से wirelessly अपने laptop screen को mirror कर सकते हैं तो सबसे पहले तो हमको यहाँ पे PC screen only पे जाना होगा और उसके बाद अब हम अपने TV को जो है wired तरीके से पहले disconnect कर देते हैं उसके लिए आपको simple जो है न यहाँ पे HDMI cable आप connect करके रखें इसको निकाल देना है next यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं किस तरीके से आप wirelessly अपने Windows 10 laptop को mirror कर सकते हैं और यहाँ पे हम किसी भी internet connection का use नहीं करेंगे तो यह मेरा laptop screen है और यहाँ पे हम आपको सबसे पहले तो यह दिखा देते हैं कि हमारा जो laptop है वो फिलहाल internet से connected नहीं है next यहाँ पे आपको करना क्या है कि आपको अपने laptop में जो Windows का icon रहता है corner में इसके उपर tap करना है tap करने के बाद यहाँ पे आपको settings में जाना है settings में जाने के बाद यहाँ पे आपको devices में जाना है devices में यहाँ पे आपको add bluetooth and other devices पे tap करना है फिर wireless display और dock पे tap करना है अब यहाँ पे यह जो है ना search कर रहा है same time में हम यहां पर TV पर आते हैं Home screen में यहां पर Me TV में आपको last में जो पूरा app list है इसके उपर जाना है और यहां पर app list में आपको नीचे जो है ना Miracast नाम का एक software जो है वो देखने के लिए मिल जाता यह वाला इसको आपको open कर लेना है कुछ इस तरीके का आपको देखने के लिए मिल जाएगा यहां पर आपको दो option मिलता है एक है पहला definition priority मतलब इसमें quality जो है वो जादा improved रहेगा और दूसरा है fluency priority मतलब की latency कम रहेगा ज्यादा smooth experience आपको देखने के लिए मिलेगा तो आप जो है ना दोनों में से कोई भी option यहां पर select कर सकते हैं तो यहां पर हम सबसे पहले तो आपको definition priority में ही दिखाते हैं और यहां पर यह जो है गनेक्शन शो कर रहा है और आप देख सकते हैं यहां भ्याद्नाव देख सकते हैं एंड्रुएड मी टीवी ड्यक्शब हो गया । Windows के ओपर shift अक दिख सकते हैं मेरे TV पे mirror हो चुका है wireless तरीके से और यहाँ पे आप clearly देख सकते हैं laptop screen में कि कोई भी internet connection जो है वो नहीं है मतलब कि internet से connected नहीं है मेरा laptop तो यह बिना internet connection के है और Bluetooth के through है तो थोड़ा सा latency जो है आपको definitely यहाँ पे TV screen पे देखने के लिए मिलेगा हलका सा jitteriness जो है वो देखने के लिए मिलता है और यहाँ पे quality भी थोड़ा सा compromise रहेगा wired के comparison में जैसा कि आप देख सकते हैं यह Google Chrome का symbol आप देख सकते हैं इसमें जो green color है थोड़ा सा फैलता हुआ दिख रहा है आपको हम आपको स्क्रीन पे जो है न साइड बाई साइड wired और wireless का comparison जो है वो दिखा रहे हैं जिसमें आप quality को compare कर सकते हैं वीडियो चला के भी दिखा रहे हैं तो wired का quality definitely काफी जादा अच्छा रहता है तो इस वीडियो में हम आपको दिखाए किस तरीके से आप जो है ना wired और wireless तरीके से अपने windows 10 पे चल रहे है laptop को अपने me tv पे android tv पे mirror कर सकते हैं यहां पे wired और wireless का comparison भी हम आपको दिखाए और जो project वाले screen है मतलब की extended display या फिर PC screen या फिर only second screen इस टाइप का जो options है वो आप wired और wireless mode में सेम तरीके से use कर सकते हैं जैसा हम आपको wired method में दिखाए थे बागी जो HDMI cable है उसका link हम video description में दे दिया है quality जो है wired के condition में ज्यादा अच्छा है बट emergency में अगर आपके पास HDMI cable नहीं है तो wirelessly Bluetooth के through अब बिना internet connection के भी अपना जो laptop है Windows 10 पे अगर चल रहा है तो उसको easily mirror कर सकते हैं बागी अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कर दीजेगा और चानल को subscribe कर दीजेगा वह बिल्कुल free है मिलते नेक्स वीडियो में तब तक technology क अस्तमाल एक limit में कीजिए और देखने के लिए आपका धन्यवाद और अगर आप अभी तक नहीं गया है तो वीडियो को share भी कर दीजेगा बिलते नेक्स वीडियो में बबाई